अब लो दोस्तों स्वागत आपका दाएंजिनेर एडवाई चैनल में आज किस वीडियो में हम देखेंगे फॉल्ट एन इंडिकेटर और उनकी ट्रवल सूटिंग में इस वीडियो में हम ट्रवल सूटिंग के बारे में सिखेंगे वह सब्ले एडिस सिस्टम की तो जैसे कि सब्सक्राइब आप सारी वीडियो देख सकते हैं तो आज के इस वीडियो में हम ट्रवल सूटिंग के बारे में सीख रहे हैं तो जैसे कि आपको पता था आप पहले की वीडियो में देखा था वह सलाम कंट्रोलर था उसके फ्रेंट पर आपको फॉल्ट इंडिकेटर थे अब वह 12 जो है फॉल्ट इंडिकेटर से 12 यलो लाइन यलो जो है एलेडी थी उन फॉल्ट को बताने के लिए कोई फॉल्ट होता था तो वह एलेडी लिट हो जाती जल जाती थी लाइट अप हो जाती थी तो वह फॉल्ट कौन कोचे थे एक था प्रोसेसर डिसाइट नेट फॉल्ट और मेंस पावर सप्लाई फॉल्ट बैटरी फॉल्ट मैसिस फॉल्ट इमर्जन्सी माइक फॉल्ट आज फॉल्ट एंड राउटर फॉल्ट तो इनको हम आज जो है बिलकुल इनकी ट्रवल सुटिंग देखेंगे अगर यह जो फॉल्ट आते हैं तो आप इनको सारे फॉल्ट यह है ठीक है फिर उनका डिस्किप्शन है फिर उनका रिकामंडेट एक्षन है कि आपको क्या एक्षन लेना है जिसे इंडिकेटर हमारे क्या क्या थे पहला इंडिकेटर जो था पहले कि हमें बात करूं तो पहला था प्रोसेसर रिसेट तो प्रोसेसर अगर अगर यह अगर उसकी LED के लिट होती है जलती है तो उसका मतलब यह आप प्रोसेसर इस डिटेक्टेट अब इस कंडिशन में आपको क्या करना है आपका जो वह सलाम कंट्रोलर उसको एक बार ऑन करना है ऑफ करना है तो यह फॉल्ट चला जाएगा और यह फॉल्ट जनरली आपने वह सलाम कंट्रोलर की आपने फर्मवेर अपडेट की है उसको और आपने उसका स्टूच के जोड़ा फिर आपने एम्प्रिफार को भी जोड़ा फिर आपने कॉल इस्टेस्ट को भी देखा तो उन सारे जितने भी हैं आप connection उनके चैक कर लें play लगे हैं उनका और फ्रफ फट फाइब केल जो पर्फिशन्त है यह उनके जो नंबर ऑफ ज्यादा लगे ज्यादा है आपके 6 राउटर ने तो आप उनको देख लें उनकी जो कॉन्फुरिगेशन आइडी प्रॉपर तरीकिस सेट है या कॉल इस सेट है तो यह सारी चीज आपको एक बार चेक करने पूरेंगी नेटरॉक फॉल्ट के लिए अब आते हैं कॉल्षे में इस क्लिशन में क्या होता है । जैसे कि पता है आपको वन चैनल मोड में क्या होता है जो आपकी मैंने पहले बता दिया फ्रीम तलयता हूं जो आपकी कॉल होती है और आपकी emergency calls होती है और आपकी business calls जो होती है controller के बात कर रहा हूं में हाँ पर controller में दोनों उसका internal amplifier जो होता है उसी से जो होती है वो चलती है अगर two channel mode है तो two channel mode में जो आपकी bgms होती है background music जो होता है वो आपका controller के अंदर वो आपका external amplifier से चलता है और आपके जो calls होती है वो आपके जो आपकी vision होती ही controller के अंदर वो आपकी उसके internal amplifier से controller के चलती है और आपकी जो calls होती हो external amplifier से चलती है two mode में two channel mode में ठीक है मैं controller की बात कर रहा हूं है तो यहाँ पर भी यह लिखा है देखिए in one channel mode she is the voice alarm controller off and on again one channel mode में क्योंकि आपका internal amplifier से और रहा है सब कुछ in two channel modes switch the external amplifier off and on again ठीक है समझ में आगे होगा आपको फिर आता है अगर यह फोल्ड आता है music slash spare का ठीक है the vision power amplifier इसका मतलब है vision amplifier आपको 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 स्थे आपको एक्स कर आपको अपको आपको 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 अगाए आपके जितने बी जॉन से उनकी जितने भी लावड स्पिकर लाइन से उनको आप एक बार चेक कर लिए वह सौट तो नहीं है तो नहीं होगे वहां पर फिर अगर कोई इंपूट होता है ठीक है इमर्जेंसी टिगाट इन्पुट होता है इंपूट का मतलब है 14 दा connection to an emergency ticket input is detected it क्ट्रेटीइन में क्या कह Ronnie गबेंगे आप चेक दे कोनेक्टेट फिर आप संक्टीङ प्रपर्ली कनेक्टेट है कहीं पर वह कनेक्टेट सब्सक्राइब टिक तो उसको देख लेना है वह पर आपके बैटरी खराब हो गें यह सम्तिंग जो भी आप उसको देख लेगा फिर मैसे आता है इसका मतलब यह आता है तो आपका जो controller है तो उसके बार on-off कर ले तो यह वी जहेंगा फिर माइक इमर्जेंसी मैट जिसे कि बताया था इमर्जेंसी माइक लगा होता है कंट्रोलर पर ठीक यह पूट रोटा होता है तो एक आप माई को चेक कर लें मैंक तो कराम नहीं होगी उसको आप चेक कर ले या उसकी कोई वाइरिये स्सक्राइब हो सकता है तो इसको एक बार में नियु से एक करके देख लिए अगला फॉल्ट है और सीपी आर सीपी का मतल्स आपको बता है रिमोट कंट्रोल पेनल जो की वह इस लगे होते हैं कंट्रोल में लगाते हैं अगर रिमोट ली रोकेशन पर जो है ऐपकी अगर जो कार्वंट होती है तो ये खुराब नहीं होता है फिर भी आप देख लें बात होती है चो करनेक्ट होता हैं तो इसलिए नहीं होता है नोट में तो आपको राउट में जाके एक भार देखना पूडू ऑगी हां तो दोस्तों यह था आपके फॉर्ट इंडिकेटर और उनकी ट्रेवल सूटिंग कैसे करनी है तो यह आपको सारी चीजे करनी पड़ेंगी तो दोस्तों आपसे गुजारिस आप हमारे चैनल को जली से सब्सक्राइब कर लें और आपको वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक जरू करbourne कि इसमें टीर करें बहुत सारी इसमाले मेहनत लगती है आपने दोस्तों को सेर करें वीडियो के में भी मैं प्लेइलिस बुना के लिंक दे दूँगा तो दोस्तों उमीद आपको वीडियो पसंद आ रहे होगी आगे तक की वीडियो के लिए थैंक यू सो मच